मेरी स्कूल में एक लड़का था गगन, हर कोई उसके पास रहना पसंद करता था, जाव होता था, सब हस रहे हैं, लड़के लड़किया, बाते कर रहे हैं, हर किसी को उससे बात करनी पसंद थी, ना उसके पास extraordinary looks थी, मैं extraordinary पैसा था, पर वो बहुती confident था अपनी communication में, किसी को भी मिलेगा तो एक दम smile के साथ, पूरे eye contact के साथ, किसी topic पर बात शुरू कर देगा, shoes किसी के अच्छे लग रहे हैं, उसकी तारीफ कर दी, अपनी communication की वज़ह से, वो तब भी star था, और आज भी हम उसको याद करते हैं, आपके आसपास भी ऐसे कुछ लोग होते हैं, जिन कर पाते हैं, वो जादा अच्छे से business कर पाते हैं, job में higher position तक पहुंच पाते हैं, अच्छे relations बना पाते हैं, हर कोई उनके साथ रहना पसंद करते हैं, और सबसे important, ये लोग जादा confidence के साथ जीते हैं, communication अच्छा होना जितना फाइदा दे सकता है, खराब communication उतना ही नुकस कर सकता है, reports के हिसाब से divorces का top कारण couples में communication ठीक ना होना है, medical negligence से जो हमारे देश में deaths होती हैं, उनमें से 70% deaths का reason miscommunication है, communication issues ना होते तो ये सब यूद ना होते और titanic भी बच जाता, communication एक ऐसी चीज़ है जो हम हर रोज करते हैं, पर इसके rules और tools बहुत कम लोगों को पता है मेरी पिछली वीडियोज में मैंने कुछ basics दिये हैं और लाखों लोगों ने उन tools को use करके अपनी communication को improve किया है, लेकिन आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी underrated communication skills की, जो आपके हर दिन काम आएंगे Communication एक science है, जिसमें 70% role आपकी inner psychology का है और 30% आपकी strategies पहले point पे psychology की बात करेंगे और बाकी के 6 points में हम strategy discuss करेंगे पहला point, overcome social anxiety, imagine करो आप एक room में हो जो आप किसी को नहीं जानते, आप कमरे में चारों तरफ देखते, आपको कई लोग दिखाई देते अब आप मन में सोच रहे हो कि मुझे बात चीत तो करनी चाहिए, कुछ बाते आपकी जुबान पर आ रही है पर बाहर नहीं आ रही है बोलू ना बोलू, बात करूँ ना करूँ, चलो इसे बोल लेते तो चलो रह नहीं देता हूँ, ऐसे ख्याल उपर नीचे होते आपको फता है सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये नहीं है कि क्या बोलना है, लाइंग्विज तो सबको आती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है डर लड़के के आगे बोल लेते है, लड़की के सामने बोलानी जाता, कुछ दोस्तों के साथ कमफर्टेबल है, लेकिन बॉस के आगे बोलानी जाता, घर वाले है तो चलेगा अजनवियों के साथ बात नहीं कर पाते, ये डर किसका है, ये डर है rejection का, कुछ गलत बोल दिया तो, अगले ने अच्छे से बात नहीं करी तो, अगर मेरा मजाख उड़ गया तो, let me tell you truth, सच बोलू, कुछ लोग हसेंगे, कुछ मजाख उड़ाएंगे, कुछ मना कर देंगे, पर क्या इन कुछ लोगों की वज़े से, आप खुद को confident नहीं बनाओगे, आप express नहीं करोगे, जो relations आपके build हो सकते हैं, वो भी नहीं करोगे, अरे जादा से जादा worst case में क्या होगा, सामने वाला मना कर देगा, बातचीत नहीं होगी, कह देगा, leave me alone, तो वो तो अब भी नहीं हो रही है, Mark Zuckerberg का एक बहुत famous quote है, the biggest risk is not taking risk, सबसे बड़ा risk होता है, risk ना लेना, एक quick tip दूँ आपको, अगली बात जब भी डर लगे न, ये मत सोचना कि मुझे न सामने वाले से बात करें, ये सोचों कि खुद को confident बनाने के लिए, मुझे एक risk लेना है, जब आप risk ह चोटे risk आपको बहुत फायदा देंगे, आपकी जिजक और दर को खतम करेंगे, हर बार आपके confidence को build करेंगे, second point है, SST, एक बार आपने conversation के शुरुआत कर दी, अब सामने वाले को engage कैसे करें, एक अच्छी conversation को establish करने का सबसे simple और effective तरीका है, SST मतलब skip the small talk, simple words मैं बोलू त तो ऐसे सवाल जिनका जवाब हाँ या ना में देकर खतम हो जाए, उन सवालों को avoid करो, जैसे आप किसी को पूछो, suffer ठीक रहा, हाँ या ना, यही जवाब मिलेगा, meeting सही रही, सामने वाले के बस दोई option है, हाँ या ना, इनका खाना अच्छा है, हाँ या ना, इसकी जगा एसे सवाल पूछो, कि सामने वाले को मौका मिले, बोलने का, engage होने का, सफर में क्या-क्या किया, meeting में क्या हुआ, इनके खाने के बारे में आपका क्या-क्याल है, interest me, आप हैरान हो जाओगे जब आप ये technique intentionally अपनी conversation में लाओगे, आप ये देखोगे कि लोग कितना चाहते ह अपने बारे में बताना, अपनी चीजों को share करना, बस कोई पूछने वाला हो, तो कोई भी सवाल पूछो, इस चीज का ध्यान रखो, उनका interesting सा नाम उसके पीछे क्या कहानी है, उनके parents ने ये नाम क्यू रखा, या फिर वो कब से इस शेहर में है, उनका पहला दिन कैसा थ वो कहां से belong करते हैं, family में कौन-कौन है, कौन क्या-क्या करता है, इस तरह के कई questions हैं, जिसमें small talk नहीं होती, जब लोग आपसे जादा share करेंगे, तो वो आपसे जादा connect करेंगे, देखा जाए तो हर बात के पीछे कहानी है, आप उनकी कहानी से जुड़ो, वो आपसे एक conversation में न, एक negative start से जादा कुछ negative नहीं हो सकता, sociology में बहुत popular concept है, homophily, मतलब लोग उनके जादा करीब आते हैं, जो उनके जैसे होते हैं, तो अगर आप चाहते हो एक repo build करना, तो इस technique को आप use करो, in fact ये technique बहुत आसान है, healthy conversation build करने के लिए, जब आप पहली बार किसी को मिलती हो, कोशिश करो, उस शक्स में कोई ऐसी चीज ढूनने की, जो आप में और उसमें common हो, मैं अपनी personal example share करता हूँ, एक बर मैं flight में जा रहा था, तो मेरे साथ जो बैटे थे वो book पढ़ रहे थे, तो क्योंकि मुझे भी reading का शौंक है, तो मैंने उनसे discussion करी कि इस book का क् मेरे साथ discuss करा, reading की habit discuss हो, आपने कौन-कौन सी book पढ़ी है, मैंने कौन-कौन सी, और एक दोस्ती हो गई, वो NTPC के एक top executive थे, लेकिन वहाँ से एक ऐसा रिष्टा बना कि उन्होंने मुझे कई जगा refer किया, मैंने NTPC के लिए programs किया, और कई जगा programs किये, तो एक relation भी बना, तो वहाँ से conversation जब आगे बढ़ती है, trust me, all of a sudden आप realize करोगे कि वो conversation कितनी आसान होगी है, क्योंकि suddenly आप दोनों एक side पर आ जाते हो ना, और यह आपको conversation में power देता है, आपको confidence देता है, और आपको एक fact बताता हूँ, हम सब humans का DNA 99.5% सेम होता है, सिर्फ 0.5% का difference हमारे DNA मे है, जो हम एक दूसरे से अलग बनाता है, तो जब genetically हम सब एक जैसे हैं, तो कुछ ना कुछ तो आपको दूसरे में जरूर मिलेगा, जो आपके साथ मैच करेगा, अब आगे हम अपनी fourth underrated communication skill पे, वो है vitamin A, famous American memoirist और poet Maya Angelou का एक world famous quote है, कि people will forget what you do, they'll forget what you say, but they will never forget how you made them feel, कोई भूल सकता है कि आपने उनके साथ क्या किया, वो शायद भूल सकते है कि आपने उनने क्या कहा, पर वो ये कभी नहीं भूल सकते कि आपने उनने कैसा एहसास कराया, आपको पता है कि हम सब का एक compliment immunity meter होता है, मतलब एक ऐसा compliment जो आपको life में कई बार, कई लोगों से मिला है, एक time के बाद वो आपको hit मारना बंद कर देता है, आपको उसकी आदत हो जाती है, एक time के बाद आपके लिए वो बहुत आम हो जाता है, for example, कोई लड़की जो बहुत सुन्दर है, उसको आदत हो चुकी है, हर कोई उसकी तारीफ कैसे क बहुत अच्छा था, तो उसको थोड़ा different लगेगा, so what I'm trying to say is, जो compliment बहुत common है, आम है, लोग उसको seriously ने लेते, देखो, compliment हर किसी को अच्छा लगते है, अपने बारे में अच्छा सुनना हर किसी को पसंद है, लेकिन यह compliment जब थोड़े different तरीके से दिये जाएं, तो वो special और memorable हो जाते हैं, और एक fact बताता हूँ, 40% लड़किया minimum दिन में एक बार ज़रूर किसी चीज़ की तारीफ करते हैं, लेकिन लड़कों में यह number 22% है, तो हमें इस पे ज़्यादा काप करना होगा, so fourth point में compliment immunity meter याद रखना, और vitamin A, यानि vitamin appreciation देते भी रो और लेते भी रो fifth tip है, opinion, parliament कब अच्छा लगता है, parliament कब अच्छा लगता है, जब वहाँ बातचीत हो रही हो, ना कि जब मार पीट हो रही हो, इस दुनिया में हर किसी का एक अपना opinion है, and trust me, हम सब क्या चाहते हैं, हम साते हैं कि उन opinions को को सुने, उन opinions को respect करें, हम अपनी opinions को validate कराना चाहते ह है मेरी अगली टेक्नीक के conversation को great बनाने के लिए ask opinion, actual में real conversation के शुरुआत ही तब ही होती है, जब सामने वाला opinion देता है, तो हो ज़्यादा engaged होता है, वो बहुत कुछ कहना चाहता है, और जब आप इस टेक्नीक को apply करोगे, आप हैरान रह जाओगे, तो कितना कुछ है सामने वाले के बारे में जो आप जान सकते हैं, शुरू में सिर्फ general बातों पर opinion लो, धीरे धीर आपको practice हो जाएगी, शुरू में सिर्फ ये पूछ सकते हो कि आपको coffee क्यों जादा पसंद है, last movie आपने कौन सी देखी और वो आपको कैसी लगी, और जब आपको सामने वाले से ज communication technique जो आपकी conversation को great बनाएगी, 6th point वो है be present, I'm sure आपने भी कभी न कभी experience किया होगा, मैंने भी किया है, क्या हम पूरी तरह से dedicatedly दिल से दूसरे को अपनी बात बता रहे हैं, और दूसरे वाले सामने वाले है, वो, हाँ, ठीक है, साथ-साथ phone चला रहा है, multi-dasking कर रहा है, ज और यह बहुत बड़ा कारण है, कि आज कल ना खाने में सवाद आ रहा है, अपना relations में, you know what, जब आप एक conversation में हो, तो सबसे least जो आप कर सकते हो ना, उस conversation में contribute, वो है उस conversation में होना, पूरे दिल से वहाँ उस पल में होना, और आप यह कैसे कर सकते हो, अपने eye contact के साथ, अपने expressions के साथ, आज के time पे अपनी family की, लोगों की, दूसरों की बात में present रहना, उनके लिए सबसे बड़ा present है, ऐसा करने से आप उस बातचीत को महसूस कर पाऊगे, जब present में होगे, सुन पाऊगे, और जब सुनोगे, तो बातों में से बाते निकाल पाऊगे, तो बा कैसा लगेगा? अच्छा नहीं लगेगा ना? अगर सच में आपको conversation build करनी है ना, तो कोशिश करो कि सामने वाले की कुछ details आप याद रखो, जब आपकी कोई चीज किसी को याद रहती है, तो आपको कैसा लगता है? आपको valued feel होता है? ऐसी आप सामने वाले को important और special feel करा सक तो उसकी चीजों को याद रखें, आपको यहाँ पर भी अपना एक incident share करता हूँ, मेरी वाइफ का एक कुलीक था पुषपेंद्र, तो एक बार office की उनकी party में मेरी मुलाकात हुई, तो मैंने पूछा उसके बारे में उनकी details पूनी, और मेरी आदत है दूसरों की details को याद रखने की, अब कुछ हफतों के बाद हम दुबारा पुषपेंद्र को मिले, तो मैंने का के भाई कैसे हो आप और भुपाल में आपके parents कैसे है, जब बात आगे होई मैंने का आपकी दोनों sisters US में ठीक हो और आपका भाज़ा कैसा है, तो उनके चेहरे पे जो smile थी, जो कि य हम भी याद रखने की कोशिश कर सकते हैं, किसीने अपने pet का नाम बताया, अगली बार पूछ लिया, कोई health related किसीने share किया, important है याद रखो, उनको कौन सी चीजे पसंद है, उनके बच्चों के बारे में उनकी wife का नाम, उनकी girlfriend का नाम, mix मत कर देना, wife के सामने girlfriend का नाम मत ब college video के, और इन 7 points के साथ आप अपनी communication को और improve कर पाऊगे, अपने confidence को और build कर पाऊगे, और जो भी सवालों नीचे comments में बताना, जिन भी topics पे video चाहिए, नीचे comments में बताना, बंदा सेवा में हाजर है, और अगर आप मेरी growth minded community का part बनना चाहते हो, तो नीचे description में link है, हम एक कैसी community बना रहे हैं, जिसमें सब growth minded है, एक दूसरे को support कर रहे है, positive environment बिल्ड हो रहा है, trainings है, life sessions है, यह सब उस community के अंदर, उस training के अंदर, उस program के अंदर है, मीचे description में आपको उसका link मिल जाएगा, you are most welcome to join this community of committed people, of growth minded people, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक खुश आए, खुशियां बांड तरिये, I love you all!